हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITI का जिन भी कैंडिडेट का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ था किसी कारणवश से, जैसे कि बैक एग्ज़ाम हो गया था या उनका बैक लग गया हुआ था या सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम दिए हुए थे, तो उन सबका यहाँ पे रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। यदि आपका भी अभी तक रिजल्ट नहीं आया था तो आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। कैसे देखेंगे इस वीडियो में हम आप लोग को Step By Step बताऊंगा। तो ITI से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें कि आने वाली सभी ITI से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाए। सबसे पहले आपको देखिए, पहले मैं वीडियो बनाया था जो कि चौदह से लेके चौदह सेशन से लेकर सत्रह तारीख तक रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, सत्रह तारीख दो हज़ार चौदह बैच से लेकर दो हज़ार सत्रह बैच तक। लेकिन अब रिजल्ट अठारह बैच वालों को भी आ गया है, जिनका बैक लगा हुआ था उनका भी आ गया है, जिनका अभी एग्ज़ाम किसी कारण से पेंडिंग में था उन सब का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और आपको करना क्या है, आपको ट्रेनिंग पे क्लिक करना होगा। ट्रेनिंग पे क्लिक करके आपको ट्रेनिंग प्रोफाइल पे क्लिक करना है, ठीक है। तो देखिए आपको ट्रेनिंग प्रोफाइल दिख रहा होगा, उस ट्रेनिंग प्रोफाइल पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आप लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपका रोल नंबर होगा, लेकिन आप लोग रोल नंबर डालेंगे, कैसे डालेंगे वो मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि आप डालेंगे तो आपका अभी रिजल्ट नहीं शो करेगा। क्या करना पड़ेगा वो मैं बताऊंगा। यहाँ पे गार्जियन नेम, आपका जो गार्जियन नेम है वो डालना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपका जो ये इमेज दिखाई दे रहा है चौंसठ उनहत्तर आठ, और सबमिट पे क्लिक करना होगा। अब रजिस्ट्रेशन रोल नंबर में क्या करना है, जो आपका रोल नंबर है या रजिस्ट्रेशन नंबर है तो वो डबल जीरो से स्टार्ट होगा। डबल जीरो, जैसे मान लीजिए कि अठारह बैच है तो अठारह सर ऐसा लिखा होगा आपका कुछ, तो ये अठारह तो लेंगे लेंगे, ये डबल जीरो को हटाकर यहाँ पे आर लिखेंगे, ठीक है। यानी कि आपको इसमें क्या रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे बनना होगा, आर अठारह लिखकर बनना होगा, डबल जीरो को हटाकर आर कर देना है ना। चलिए मैं इसको फिल कर दे रहा हूँ, तो मैं आगे बताता हूँ रिजल्ट कैसे, यहीं से आप लोग को सबमिट करके download करना है, कैसे करना है वो भी मैं बता रहा हूँ। देखिए तो गाइज कैप्चा मैंने डाल दिया है। अब आपको करना क्या होगा, सबमिट पे क्लिक करना होगा। जैसे ही सब ये कैप्चा डालना पड़ेगा, क्योंकि बार बार आपका कैप्चा गलत बताएगा, ठीक है। तो आपको जब कैप्चा डाल के सबमिट ही करते रहना, दो जैसे ही दो तीन बार सबमिट कर देंगे तो देखिए ये खुलकर आ जाएगा आपके सामने। अब करना क्या है, आपको नीचे की तरफ जाना होगा और यहाँ पे देखिए फर्स्ट ईयर का भी रिजल्ट आ गया है आपका, सेकेंड ईयर का और थर्ड वो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों का आ गया है। यहाँ पे आपका क्या था, एलिजिबल स्टेटस, यहाँ पे आपका अटेंडेंस दिखाई दे रहा है और आपका Marksheet यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे दोनों, ऊपर वाला जो है ये फर्स्ट ईयर का है और नीचे वाला क्या है, सेकेंड ईयर का। तो आपको सेकेंड ईयर का download करना है। देख लीजिए फर्स्ट ईयर ऊपर वाला है, सेकेंड ईयर नीचे वाला। ये चाहे आपका जिस जिस भी ईयर का है, यही प्रोसेस है आपको download करने का आपका रिजल्ट। आप जब चाहें तब भी download कर सकते हैं, आज से कुछ दिन बाद भी चाहेंगे तो भी आप download कर लेंगे, ये रहेगा हमेशा। यही प्रोसेस है ITI का रिजल्ट download करने का। चलिए मैं Marksheet भी download करके दिखा दे रहा हूँ। अब आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए download Marksheet का ऑप्शन आ गया। अब मैं इसे download कर ले रहा हूँ।
तो ये देखिए आपका यहाँ पे रिजल्ट भी download होके ओपन हो गया, जिसमें आपका यहाँ पे फ़ोटो होगा, यहाँ पे रोल नंबर होगा, यहाँ क्यूआर कोड होगा, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे आपका नाम, father name, date of trade ये सब मिला लीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ अपना मिला लीजिएगा, ठीक है। एग्जाम कब हुआ था, उसके अलावा आपको अन्य चीज़ें मिलाना है, जैसे कि आपको यहाँ पे मार्क देख लीजिए, किसी में कम तो नहीं है, तैंतीस परसेंट से किसी में नंबर कम रहते हैं तो आपका बैक लग जाएगा ना। अब देखिए यहाँ पे कितना अच्छा नंबर आया है, सौ में से अट्ठासी नंबर, ठीक है। ये पचास नंबर है, पचास में पैंतालीस नंबर है, ढाई सौ में दो सौ बयालीस नंबर, ढाई सौ में दो सौ छियालीस नंबर, यानी कि सात सौ में छः सौ इकहत्तर नंबर, बहुत ही अच्छा परसेंट यहाँ पे उठाए हैं इसने। तो इस प्रकार अपना, चाहे आपका फर्स्ट ईयर का हो चाहे सेकेंड ईयर का हो, ये देखिए सेकेंड ईयर का है, इंजीनियरिंग ट्रेड का है, और आप फर्स्ट ईयर का भी सेम टू सेम वही प्रोसेस अपना कर download कर सकते हैं। तो यहाँ से मैंने क्या कर लिया, Marksheet फर्स्ट ईयर का download कर लिया। आप चाहें तो सॉरी सेकेंड ईयर का download कर लिया यहाँ से, आप चाहें तो यहाँ से फर्स्ट ईयर का भी download कर सकते हैं। तो यही पूरी प्रोसेस है जो आपको फॉलो करना है अपनी ITI की Marksheet download करने के लिए। इसे प्रिंट आउट करा लीजिए, अब जहाँ भी लगेगा आप इसी का फोटो कॉपी लगाइए, चाहे ओरिजिनल लगा दीजिए, ये आपका हमेशा रहेगा। आप जब चाहें किसी भी प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, या आप चाहेंगे तो अपने कॉलेज से भी ले सकते हैं जाकर प्रिंट आउट करा के अच्छे पेज पे। तो यही प्रोसेस था जो मैंने पूरा बता दिया। ITI में अब आपका शायद किसी भी ईयर में एडमिशन है और आपका रिजल्ट देखना है तो यही मेथड फॉलो करिएगा। यदि आपका यहाँ से अभी नहीं होता है download तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या क्वेरी आ रहा है आपका, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और मुझसे पर्सनल बातें करना होगा या कोई आपका प्रॉब्लम है तो पर्सनल बात करने के लिए इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आकर हमें पर्सनली बात कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि आने वाली सभी ITI की रिलेशन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.